हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टो माई चैनल नैना ब्यूटी टिप्स फ्रेंड्स आइम नैना और आज की हमारी वीडियो है ब्लैक हेड्स के ओपर फ्रेंड्स आप सभी जानते हैं कि यह प्रॉब्लम बहुत ही जादा होती है जब हमारे पोर्ड्स ओपन होते हैं तो उसमें दूल मिटे चली जाती है जिसकी वज़े से ब्लैक हेड्स की प्रॉब्लम होती है और यह प्रॉब्लम बिलकुल यह अच्छी नहीं लगती है ब्लैक हेड्स की प्रॉब्लम होने के बाद बहुत सारी प्रॉब्लम हमारे फिस पर आ जाती है आज जो होम रेमेडी में आपको बताने वाली हों बहुत जादा अच्छी होम रेमेडी है और बहुत जादा इजी है अगर आप इसे एक वीक तर डेली यूज़ करते हैं तो आपके ब्लैक हैट्स खत्म हो जाएंगे तो फ्रेंट्स इसका सारा सामान आपको किचन से मिल जाएगा और फ्रेंट्स आप मेरी व फ्रेंट्स देखी हमने टेमाटर को काट लिया है अब हम इसे अपने फेस पर अपलाई करके दिखाते हैं तो फ्रेंट्स आप सभी चाहते हैं टेमाटर हमारे फेस के लिए कितना जादा अच्छा होता है हमारी हर प्रॉब्लम को भी दूर करता है तो फ्रेंट्स अब मैं बताऊंगे आपको इसे अपने फेस पर अप्लाई कैसे करना है हम इसे पांच ये दस नट तक अपने फेस पर अप्लाई करना है अच्छे से अपने फेस पर अप्लाई कर लिया अफ्रेंट के बाद मुझे अपना फेस वाश करना है तो फ्रेंट देखिए दस मिनट हो चुके थे में अपना फेस वाश कर लिया है फ्रेंट से दूसरा स्टेप है हमारे ऐलोवरा फ्रेंट से आप सभी जानते हैं कि ऐलोवरा हमारे फेस के लिए कितना ज़्यादा अच्छा होता है इससे हमारे ब्लैक हैट्स भी खत्म हो जाते हैं और हमारे फेल्पल भी हत्म हो जाते हैं तो आब मैं आपको बताऊँ कि ऐलोवरा का यूज़ आप वो कैसे करना है देखिए हमें इतना ऐलोवरा लेना है और इसे दूनों साइट से कट कर लेना है और फ्रेंट देखिए हमें बीच में सभी से कट कर लेना है और इसका जेल लिका लेना है हमें फ्रेंट्स जेल लिका लेने के बाद हमें अपने से फेस पर अप्लाई करना है तो फ्रेंट्स अब मैं आपको बताऊंगे किसे अप्लाई कैसे करना है तो फ्रेंट्स अब मैं आपको बताँगी कि इस ऐलोवरा को अपने फेस पर अपलाई कैसे करना है जो हमने ऐलोवरा का जयल निकाला अब उसे अपने फेस पर अपलाई कैसे करना है अब वो आपको मैं बताती हूँ प्रेंट जो हमने जल लगा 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 उसे अपने हाथों पर रखने के बाद उसे अच्छी से रगड़ कर अपने फेस पर अप्लाई करना है पांच ये दुस मिनट तक हमें इसे अपने फेस पर अच्छी से मसाच करनी है उसके बाद हमें अपना फेस वाश कर लेना है फ्रेंट्स ऐलोवरा लगाने के बाद बहुत ही जादा अच्छा लगता है हमारा फेस और सॉफ्ट भी लगता है तो फ्रेंट्स विंटरी सीजन में अगर हम इस ऐलोवरा को यूज करते हैं तो हमारा फेस ड्राइ नहीं लगता है और बहुत ही ज्यादा सौफटी भी लगता है यह ब्लैक हैट्स को भी दूर करेगा फ्रेंट्स देखिए यह अच्छी से ड्राइ हो चुका है अब मैं अपने फेस को वाश करके आती हूं फ्रेंट्स देखिए मैंने अपना फेस वाश कर लिया है आप फर्क नज़र आजाए गा तो हमारा तीसरा स्टाप है फ्रेंट्स जब हमाँ मैं फेजिवाश करके आते हैं तो हमारे ब्लैक हेट्स यहाँ पर और यहाँ पर बिलकुल अलग दिखने लगते हैं, जो बलकुल अच्छे नहीं लगते हैं जो अप यहाँ पर टॉबल के हेल्प से खिलीन कर लीजेगा यह बी स्टैप बहुत ही ज़ादा अच्छा है और फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं तो आप टमाटर को पीस करके अपने फेस पर अप्लाई कर सकते हैं तो वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा स्टैप है फ्रेंड्स अगर आप इन तीन स्टैप को डेली यूज़ करते हैं तो आपके ब्लैक हैट से रिमूब हो जाएंगे और आपका फेस क्लीन हो जाएगा तो friends कैसे लगी आपको ये वीडियो अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगी हो तो please वीडियो को ज़ादा से ज़ादा शेयर करें अगर आप मेरे चैनल पर नहें तो please चैनल को सब्सक्राइब करें तो चलिए मिलते हैं आप सबी से अगले वीडियो में